गुजरात हाई कोर्ट ने सूरत सेशन कोर्ट का जो फैसला है उसको बरकरार रखा है, क्या है जानकारी?
आ, बिल्कुल, यहाँ पे जरूर झटका लगा है राहुल गांधी और पूरी कांग्रेस को। काफी उम्मीदें थी सबको यहाँ पे कांग्रेस नेताओं को कि आज गुजरात हाई कोर्ट से जो फैसला आएगा वो राहुल गांधी के पक्ष में आएगा, लेकिन यहाँ पे याचिका को खारिज किया है और सजा को बरकरार रखा है, यानी कि जो सदस्यता गई थी और जो दो साल की सजा थी वो अभी बरकरार रहेगी। और सुबह से ही कांग्रेस के नेताओं में इस बात की उम्मीद थी कि आज जो फैसला आएगा गुजरात हाई कोर्ट का उससे राहुल गांधी की सदस्यता बहाल होगी, उनकी जो सजा है उस पर रोक लगेगी। आ, लेकिन यहाँ पे पूरी तरह से निराशा यहाँ राहुल गांधी और जो अन्य कांग्रेस के नेता हैं उनके हाथ लगी है और यहाँ पे जो याचिका है उसको खारिज यहाँ पे किया गया है, यानी कि राहुल गांधी की जो सजा है दो साल की वो बरकरार रहेगी। हालांकि वो अभी फिलहाल जमानत पे है, लेकिन संसद की सदस्यता है, जो सांसद थे वो अभी बहाल नहीं होंगे क्योंकि दो साल की सजा।
बिल्कुल विनय, और देखिए अब उम्मीदें राहुल गांधी को सुप्रीम कोर्ट की होंगी। सुप्रीम कोर्ट का रुख कांग्रेस पार्टी आज ही करेगी, इसके बारे में क्या जानकारी मिल रही है?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट को लेकर अभी चूंकि अभी थोड़ी देर पहले ही आ, फैसला आया है गुजरात हाई कोर्ट का, और ऐसे में आ, जब ऑर्डर की कॉपी आएगी और जब आ, जो आ, जो लीगल टीम है कांग्रेस की वो इसको स्टडी करेगी। आ, लेकिन एक बात तो साफ है कि फिलहाल राहुल गांधी के पास आ, सुप्रीम कोर्ट ही एक आ, रास्ता है और सुप्रीम कोर्ट ही एक रास्ता है, और जाहिर तौर पर बात है कि इस आ, के बाद अब सुप्रीम कोर्ट का रुख यहाँ पे कांग्रेस की तरफ से किया जाएगा। जी
बिल्कुल विनय, देखिए लीगली कांग्रेस पार्टी यही चाह रही थी कि थोड़ी उम्मीदें उनको मिले और इसलिए राहुल गांधी ने सूरत कोर्ट के फैसले पर दोबारा विचार करने के लिए एक रिव्यू पिटीशन दाखिल भी की थी गुजरात हाई कोर्ट ने, लेकिन उस पर सुनवाई करने से कोर्ट ने इनकार कर दिया है। लाजमी है कि कांग्रेस पार्टी के लिए निराशा होगी, लेकिन अब चुनौतियां क्या रहने वाली हैं और लीगली अगर देखा जाए तो क्या सुप्रीम कोर्ट ही एकमात्र रास्ता बचता है?
इससे पहले राहुल गांधी ने जो सजा मिली थी उसको सेशन कोर्ट में चैलेंज किया था।
सजा मिली थी उसको सेशन कोर्ट में चैलेंज किया था, सेशन कोर्ट से राहत नहीं मिली, उसके बाद गुजरात हाई कोर्ट का रुख किया। आज गुजरात हाई कोर्ट से भी कोई राहत नहीं मिली है, जिसके बाद अब फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ही राहुल गांधी के पास रास्ता बचता है और लाजमी है कि सुप्रीम कोर्ट का रुख कांग्रेस की तरफ से जरूर किया जाएगा। हालांकि कब ये रुख किया जाएगा ये अभी नहीं कहा जा सकता, लेकिन आज कांग्रेस इस बात की स्थिति साफ करेगी कब सुप्रीम कोर्ट जाया जाएगा। चूंकि यहाँ पे जिस तरह की उम्मीदें थी, आ, सबसे पहले जब ऑर्डर आया था उसके बाद दो साल की सजा हुई, राहुल गांधी के जो संसद की सदस्यता थी वो रद्द हुई, उसको राहुल गांधी की तरफ से सेशन कोर्ट में चैलेंज किया, सेशन कोर्ट से भी निराशा हाथ लगी, आज गुजरात हाई कोर्ट से निराशा हाथ लगी है। तो अब सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद यहाँ पे राहुल गांधी को जरूर होगी ताकि उनकी संसद सदस्यता बरकरार बरकरार रहे। और यही नहीं, अगले साल लोकसभा चुनाव है, क्योंकि राहुल गांधी को अगर लोकसभा चुनाव में कम्पीट करना है, लोकसभा चुनाव लड़ना है, तो उसके लिए भी उनको इस सजा और को रद्द करना और सजा पर रोक लगाना जरूरी है।
जी
और इसलिए राहुल गांधी चाहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट में जल्द से जल्द रुख किया जाए ताकि सुप्रीम कोर्ट से भी कोई फैसला उनके फेवर में आए और राहुल गांधी और पूरी कांग्रेस यही चाहेगी कि राहुल गांधी की जो सदस्यता है वो बरकरार बरकरार है और जो अगले साल लोकसभा चुनाव है उसमें राहुल गांधी फाइट करें और यही आ, कोशिश यहाँ पे कांग्रेस की तरफ से होगी।
हम्म निश्चित तौर पर विनय, साथ ही मेरा आपसे ये भी सवाल है, मैं ये भी समझना चाहती हूँ कि जब गुजरात हाई कोर्ट में मानहानि केस को लेकर जब सुनवाई हो रही थी तो क्या आज कोर्ट ने केवल फैसला सुनाया है या फिर फैसले को लेकर पहले जो वकील है खास तौर से राहुल गांधी की ओर से उन्होंने अपनी बात रखी, दलीलें पेश की, ऐसे कुछ हुआ या सिर्फ फैसला सुनाया गया आज?
जी आज आ, देखिए, आज सिर्फ फैसले का दिन था और जितनी भी दलीलें थी वो गर्मियों की छुट्टियों से पहले पूरी हो चुकी थी और चूंकि बीच में गर्मी छुट्टियां हो गई थी, कोर्ट बंद था, इसलिए आज की तारीख रखी गई थी फैसला सुनाने के लिए और ग्यारह बजे का समय था।
हम्म
जैसे ही ग्यारह बजे कोर्ट बैठी उसके बाद ये फैसला सुनाया गया। दलीलें पहले ही पूरी हो चुकी थी, ऑर्डर रिजर्व कर लिया गया था। आज सिर्फ कोर्ट की तरफ से, जज साहब की तरफ से फैसला सुनाया जाना था और वही सुनाया गया, फैसला सुनाया गया, जिसके बाद राहुल गांधी और कांग्रेस के तमाम नेताओं को निराशा हाथ लगी है। जी
बिल्कुल, यानी कि विनय, दो मई को जो फैसला रिजर्व रखा था कोर्ट ने वो आज सुना दिया। ऐसे में किस तरह से रिएक्शंस क्या सामने आए हैं अभी किसी कांग्रेस नेता की ओर से?
देखिए, उम्मीद आ, लगाई जा रही है कि आज कांग्रेस की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा सकती है। आगे की लड़ाई कांग्रेस इसको कैसे लड़ेगी, सुप्रीम कोर्ट कब जाएगी, किस तरह का आ, सुप्रीम कोर्ट में दलील रखेगी, ये सारी बातें एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की संभावना है और उम्मीद है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस की तरफ से तमाम आ, बातों का जवाब दिया जाएगा कि आगे की लड़ाई कैसे लड़ी जाएगी, कानूनी लड़ाई क्योंकि कांग्रेस लड़ने की बात कर रही है तो सुप्रीम कोर्ट ही एक रास्ता बचता है, तो सुप्रीम कोर्ट कब तक जाया जाएगा, ये तमाम बातें कांग्रेस की तरफ से आ, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी तब साफ की जाएगी। जी
बिल्कुल विनय, देखिए मामला अब मोदी समाज की मानहानि को लेकर था जिसमें राहुल गांधी दोषी पाए जाते हैं और अब देखिए दोषी पाए जाने के बाद सूरत कोर्ट के बाद गुजरात हाई कोर्ट से भी उनको झटका ही मिला है। दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव में अगर सुप्रीम कोर्ट से भी उनको राहत नहीं मिलती है, ऐसा अगर होता है तो दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी कैसे इसको उठा सकती है या फिर बी जे पी किस मामले को कैसे उठा सकती है?
देखिए, कि अगर बात की जाए तो बीजेपी साफ कह रही है कि कानून अपना काम कर रहा है, कानूनी लड़ाई है। आ, मोदी सरनेम को लेकर ये पूरा मसला हुआ जब आ, राहुल गांधी की तरफ से एक सभा में मोदी सरनेम को लेकर आ, बात की गई, उसके बाद मामला कोर्ट पहुंचा, ओ बी सी समाज से बीजेपी ने इसको जोड़ा और आ, गुजरात कोर्ट की तरफ से राहुल गांधी को दो सजा साल की सजा हुई। हालांकि कांग्रेस की तरफ से कहा गया कि जो दो साल की सजा है वो साजिशन दी गई है क्योंकि मैक्सिमम सजा दी गई है और बहुत कम ऐसे देखने को मिलता है कि मानहानि मामले में मैक्सिमम सजा हो। दो साल की सजा को लेकर कांग्रेस की तरफ से कहा गया कि जानबूझ के दो साल की सजा दी गई है ताकि राहुल गांधी की जो सदस्यता है संसद में, उसको रद्द किया जा सके। जिस दिन कोर्ट ने दो साल की सजा दी उसके शाम को ही राहुल गांधी को जो पार्लियामेंट सेक्रेटरी है उनकी तरफ से संसद सदस्यता रद्द करने का मैसेज आ गया, उनको नोटिस आ गया। और कांग्रेस की तरफ से कहा गया कि ये तमाम जो घटनाक्रम है इसलिए हुआ ताकि राहुल गांधी संसद में प्रधानमंत्री के खिलाफ ना बोल सकें। तो कांग्रेस का कहना है कि ये जो पूरा भी घटनाक्रम है जानबूझ के किया जा रहा है, मैक्सिमम सजा यहाँ पर राहुल गांधी को दी ताकि सदस्यता उनकी रद्द हो सके। अब अब चूंकि कांग्रेस भी कह रही है कि कानूनी लड़ाई लड़ेंगे, तो जाहिर तौर पर बात है कि अब जो आज झटका लगा है राहुल गांधी को और कांग्रेस के नेताओं को हाई कोर्ट से, अब इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ही एक रुख है और सुप्रीम कोर्ट में ही इस सजा को चैलेंज किया जाएगा। जी।